मित्रों, आज मैं कुंडलियों में मांगलिक दोष के बारे में बताने जा रहा हूँ। इस दोष का भी हमारे समाज पे वैवाहिक जीवन के लिए जब कुंडली मिलान होता है तो एक बहुत बड़ा अभिशाप मानते हैं मांगलिक दोष को कि मंगल है, इस लड़के का विवाह मांगलिक से ही होगा या मांगलिक कन्या इसका विवाह तो मांगलिक लड़के से ही होगा। जबकि हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि मंगल लग्न में, चौथे घर में, सप्तम भाव में, अष्टम में और द्वादश में स्थिति अगर मंगल का है तो मांगलिक दोष बनता है। किंतु इसके भी अपरिहार्य हैं। अगर वो राहु के साथ बैठा है, केंद्र में गुरु बैठा है, मेष का मंगल है, किसी स्थान पे मकर का मंगल है, किसी स्थान पे वृश्चिक का मंगल है, किसी स्थान पे कर का मंगल है, तो मांगलिक दोष उन परिस्थितियों में नहीं बनता। एक कन्या के कुंडली में मंगल का होना, वर के कुंडली में भी मंगल का उसी स्थान पर होना आवश्यक नहीं है। ये शास्त्र सम्मत है कि उस स्थान पे कोई भी क्रूर ग्रह होना चाहिए, जैसे सूर्य, राहु, मंगल, शनि। उसके बाद गुण मिलान होता है। आप सबको पता है छत्तीस गुण होते हैं, मिनिमम कम से कम अट्ठारह गुण मिलना आवश्यक है। वैसे अपरिहार्य में कहा गया है कि यदि सत्ताईस या सत्ताईस से ज़्यादा गुण मिलते हैं तो मांगलिक दोष भी भंग हो जाता है। कुछ विद्वानों का कहना है कि सत्ताईस वर्ष की आयु होने के बाद वर या कन्या की मांगलिक दोष का कोई महत्व नहीं रहता। मांगलिक दोष लग्न का, सप्तम का, अष्टम का कड़ा होता है। उन परिस्थितियों में ग्रह मिलान आवश्यक है। यदि कुंडलियों में ग्रह मिलान बिल्कुल बराबर है, जितने क्रूर या पाप ग्रह वर के कुंडली में बैठे हैं उतने ही पाप ग्रह कन्या की कुंडली में बैठे हैं, तो विवाह करना उचित है। किंतु मंगल के स्थान पर दोनों की कुंडलियों में कोई न कोई क्रूर ग्रह बैठा होना चाहिए। यदि कन्या है मांगलिक तो वैवाहिक जीवन के पहले उसके उपाय में बताया गया है कि पीपल के वृक्ष से कलश पे भगवान विष्णु की स्थापना करके शालिग्राम से फेरे घुमाए जाते हैं उस दोष के निवारण के लिए। उसके उपरांत विवाह किए जाते हैं ताकि उनका दाम्पत्य जीवन सुखमय बना रहे।